Good morning students, मैं में सली एंड यू आज ले आया हूँ आपके लिए एक यूनिक वीडियो, एक ऐसी वीडियो जिसको लिखने में ना आप गलती करते हो कुछ ऐसे लेटस होते हैं जिनको लिखने में तो गलती हैं लेकिन लिखने में उतनी गलती हैं जितनी की उसको प्रणाउंस करने में होती है यानि उसकी जब sound हम निकालते हैं तो हमसे गलती होती है और अक्सर बिहार के जो छात्र हैं या फिर जो बिहार या यूपी से जो related छात्र हैं उनको अक्सर ज्यादा गलतिया हो जाती है उनको pronounce करने में उनको sound निकालने में पर don't worry आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे latest बताने वाला हूँ जिनका सही pronunciation जिनका correct pronunciation मैं आपको सिखलाओंगा और उसके साथ साथ उसको कैसे spell out करना है correctly ये भी मैं आपको बताओंगा लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा dot आपको dot का ध्यान रखना होगा ये dot क्या है आपको पता चल जाएगा don't worry वैसे तो dot आप जानते हो कि बिंदू को कहते हैं यानि बिंदू को dot कहते हैं लेकिन dot कहां कहां कब कब इस्तेमाल होता है ये जानना बहुत ही important है बहुत ही जरूरी है किमकि हमारे alphabets या हमारे हिंदी के alphabets हैं उनमें कुछ ऐसे letters हैं जिनके बगल में या जिनके नीचे हमें dots देने पड़ते हैं लेकिन most of the students, most of the people उन dots को छोड़ देते हैं और वो ऐसे ही लिख डालते हैं बहुत सरे writers भी इन चीजों को follow नहीं करते हैं पर आपको करना होगा न क्यूंकि आपको पुर्ण बनना है वैसे तो पुर्ण बनना असंभव है लेकिन कोशिश तो की जाएगी कि थोरा बहुत हम पुर्ण हो सके pronunciation हो या फिर writing हो या फिर speaking हो reading हो जो कुछ भी हो आप कोशिश करोगे कुछ ना कुछ पुर्ण बनने को यानि कुछ ना कुछ तरीके से perfect बनने को और मैं आपका साथ दूँगा मैं भी पुर्ण नहीं हूँ इस दुनिया में कोई भी पुर्ण नहीं है लेकिन थोरा बहुत उस level तक हम पहुँच सकते हैं अगर हम परिस्रम करें अगर हम मेहनत करें तो तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर का की बात की है ये का नहीं है ये का है क्योंकि का के निचे आप बिंदू देख रहे होंगे यानि आपको dot दिख रहा होगा का इसे हम का नहीं कहते हैं का कहते हैं और जब आप अर्दू के काउडिंग चलोगे अर्दू के काउडिंग तब यह सारी बाते आपको समझ में आएंगे वैसे आपको ये बाते समझ में नहीं आने वाली है लेकिन जितना हो सकता है मैं आपको clear-lel समझाने की कोशिश करता हूँ इसे हम का कहते हैं जब भी का के नीचे बिंदू आए आप समझना कि उसे हम का नहीं कहेंगे उसे का ऐसे उचारन करेंगे बहुत सारे ऐसे words हैं जो Q से लिखे जाते हैं के से नहीं लिखे जाते हैं आप क्या जानते हो के से का, सी से का, सी एच से का ठीक है आप जानते हो अच्छी बात है लेकिन जहां कहीं भी का के नीचे बिंदू मिले न आप वहां पर क्यू से का लिखना जैसे कि यहां पर देखो बताया हुआ है क्यू से का अगर का के नीचे बिंदू में हटा दूँ तो आप लिख सकते थे C के, आप लिख सकते थे C, आप लिख सकते थे K, सब चलता, या आप CH भी लिख सकते थे, लेकिन बिंदू आ जाने का मतलब है, डॉट आ जाने का मतलब है, कि आपको इसका उचारण भी different करना होगा, और इस चुने शब्द लिख रखे हैं, चार पांच वर्ड्स लिख रखे हैं, जिनमें आपको Q का इस्तेमाल करना होता है, चलो सबसे पहला वर्ड है इश्क, आई एस एच के गलत, आई एस एच क्यो, और तब इसको हम इसक भी नहीं कहेंगे, हम कहेंगे इश्क, है ना, इश्क क कहने का मतलब है, कव बोलते समय हमारा जो साउंड है, वो तालू में हमारी टंग सटनी चाहिए, तब जाकर के ऐसी एवाज आती है, इसक, दूसरा वर्ड कसूर नहीं है ये, कसूर तो होता है के एस डबल ओ आर, लेकिन ये है कसूर, ये है कसूर, क्यू ए डबल एस, क्यू एस, डबल ओ ओ, आर, कसूर, है ना, कसूर, अब नेक्स्ट वला है बिए, क्यू आई, इसे बाकी नहीं कहते हैं, बाकी, इस प्रकार से हम इसको साउंड निकालेंगे, अब हम इसकी बात करते हैं, वक्त, ये वक्त नहीं है, वक्त कब होता, डबल यू ए, केटी होता तो, लेकिन ये तो है वक्त, और इसकी बाद करें, तो ये तकदीर नहीं है, TAK, DEE, ERE, नहीं है, TAK, DEE, ERE, ये है तकदीर, ये है तकदीर, इस प्रकार से बहुत सारे वर्ट्स हैं, जिन में आपको हिंदी में कख नीचे बिंदू मिलता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपको कके नीचे बिंदू नहीं मिलता है फिर भी आप देखोगी कि उसकी अंग्रेजी लिखी हुई है तो Q के साथ लिखी हुई है यानि वहाँ पर क के लिए जो लेटर लिखा हुआ है वो Q लिखा हुआ है के नहीं लिखा हुआ है तो इसके लिए आपको उर्दू श्ट्रॉंग करनी परेगी लेकिन मैं ये नहीं कहता कि आप उर्दू पर हो चलो जो कुछ भी मैं आपको बताता हूँ जीतना बताता हूँ कम से कम उतना भी आप क्लियर कर लोगे तो आपको ये चीश क्लियर हो जाएगा या फिर आप MP3 गाने जो सुना करते हैं या जो डाउनलोड किया करते हैं उसमें जो गाने के बोल होते हैं उसको आप देखोगी लिखा हुआ ट्रांसलेट करके जो लिखा हुआ रहता है और प्रतिक वड़ पर आपको ध्यान देना होगा कि किस वड़ को कैसे लिखा हुआ है मैंने भी वैसे ही ये चीज़े सीखी है जैसे कि वक्त लिखा हो तो W.A.K.T. आपको नहीं लिखा हुआ मिलेगा W.A.Q.T. मिलेगा आपको लिखा हुआ वैसे ही कसूर की बाद करें वैसे ही इश्क की बाद करें बाकी की बाद करें ये सब करेक्ट रूप से लिखे गए रहते हैं और वहाँ पर हमें ये पता चल जाता है कि भाई यहां पर क्यू से क होने वाला है क्योंकि हिंदी को आप follow करोगे तो आपको 95% जगों पर या 80% जगों पर कहने का मतलब है आपको काके नीचे बिंदू नहीं मिलेगा हिंदी में लेकिन उसी की जब अंग्रेजी की जाती है ना तो आपको के से का नहीं दिखाई देगा आपको क्यू से का दिखाई देगा अब दुसरे वाले की बात करते है जा ये जा नहीं है ये है जा ओके जा और जब भी जा की बाता है ना तो आप जड लिखना जे का यूस मत करना डी का यूस मत करना जी का यूस मत करना आपको जेड का यूस करना होगा अब देखते हैं कुछ वर्ट्स ये जरूरत नहीं है ये है जरूरत ये जिन्दगी नहीं है ये है जिन्दगी ये जिद नहीं है ये है जिद और ये फिर जक्म नहीं है ये है जख्म जख्म और यहां खा के निचे भी बिंदु आता है इसलिए खा ऐसे कहेंगे उसको जखम, ओके, यह है राज नहीं, यह है राज, राज, ओके, और यह है फर्ज नहीं, फर्ज, फर्ज, तो ऐसे तो आपको हजारों वट्स मिलेंगे जो जड़ से लिखे जाते हैं, अगर आपके हिंदी में जग नीचे डॉट नहीं भी मिलेना, तो बहुत स लेकिन यह प्रोलम सॉल्व कब हो जाती है, जब जा के नीचे हम बिंदू देख लेते हैं, यानि डॉट देख लेते हैं, तो हमारी सारी कनफ्यूजने दूर हो जाती है, क्योंकि जा के नीचे बिंदू आने का मतलब है Z, J नहीं, D नहीं, G नहीं, कुछ भी नहीं, के, तो ऐसे हजारों शब्द आपको मिल जाएंगे, जहां पर Z sound आता है, और वहां पर इसकी English होती है Z, अब हम बात करते हैं F की, तो F वाले में तो जदा मुझे याद नहीं था, बस एक वर्ड आप अकसर लिखा हुआ देखते होंगे जहां तहां, फोन, और जब आप हिं लेगा, लेकिन कई जगह पर आपको देखने को मिल सकता है, तो F होता है, और जब ही F की बात करते हैं F, ये मतलब जो हमारा ये जो लिप्स है उसमें हमारी कहने का मतलब है, उसमें connecting होनी चाहिए, यानि उसमें touching होनी चाहिए, तब ऐसी आवाज निकलती है F, ऐसे करके होता है, है ना, वो होता है F, उसमें ज्यादा lip की मतलब touching नहीं होती है, तो वो F होता है और उसकी English होती है F, लेकिन PH वाला जो F होता है, उसको थोड़ा सा इस प्रकार से बोलते है F, जैसे कि phone, phone, इसकी जो touching हो रही है ना, वो आपको ध्यान रखना है, तो इसमें ज्याद नहीं होने वाला, अगर विंदू नहीं मिले तो आप F से कर देना, अब हम बात करते हैं गा की, है ना, ये गा है, गा नहीं है, गा, और ये है खा, खा भी नहीं, खा, अब देखो, गा की English तो G E होती है, लेकिन कई जगों पर मैं आपको एक बता दूँ कि G H से भी गा होता है, जैसे कि गम आपने लिखा हुआ देखा होगा तो G H A M लिखा होगा, एक फिल्म आई थी आमिर खान की घजनी, है ना, तो घजनी में कैसे लिखा हुआ था, G H से गा लिखा हुआ था, ओके, घजनी, G H A J N I, वहां G से नहीं था क्यों, क्योंकि गा ऐसा कहने पर ना, G H का इस्तेमाल हमें करना चाहिए, लेकिन अधिकांस राइटर्स या अधिकांस लोगों के तुवरा, G से ही कर दिया जाता है, अब जैसे कि यहां पर देखो, यह गरीब है ना, पर यह साउंड में गरीब नहीं है, यह गरीब है, गरीब, ओके, यह गुजारिश नहीं है, य और यह गम नहीं है, यह है गम, तो यहां पर मैं बात कर रहा था, है ना, तो जी एच लगा देना बेहतर होगा यहां पर, जी एच एम गम, जी एच ए जे एन आई, घजनी, इस परकार से, लेकिन इसको लोग फॉल आउतना नहीं किया करते हैं, तो आगे चल करके, गा के न ख, के एच से ख, जैसे की खत, वो खत नहीं होता, खत, उसके बाद ख्वाइश, उसके बाद खौफ, इस परकार से आपको सेकरो वट्स के हजारो वट्स मिल जाएंगे, जहां पर आपको ख, ऐसा साउंड निकालना है, ऐसी प्रणंसियसन आपको देनी है, तो आगे से बहुत तो पूर्न बनानी की कोशिस जरूर करोगे, मैं भी आपके साथ हूँ, मुझसे जितना हो सब्सक्राइबा, मैं भी आपको कॉपरेट करूँगा, मैं भी आपके हल्प करूँगा, ओके, और मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, आप लोगों की तरह, मैं भी सीख रहा ह और पूरी लाइफ, पूरी जिन्दगी सीखना ही तो है क्योंकि हम पूरी लाइफ श्टुडेंट बन कर ही रहा करते हैं अगर हम दुसरे एंगल से सोचे तो कोई भी इंसान पूरी लाइफ तक वो एक श्टुडेंट की भाहनती रहा करता है या अपने आपको अगर student की भांती वो समझे तो वो बहुत आगे तक जा सकता है किमकि सीखने सिखाने का जो कर रहे है जो काम है वो जिन्दगी में कभी पूरा नहीं होता हमें साथ जनम भी मिल जाते ना वैसे तो ये एक प्रोबर्ब है या फिर ये जोटी बात है कि जनमें साथ होती है लेकिन अगर हमें साथ जनम भी मिल जाते ना तो भी हम पूर्ण नहीं बन पाते Dear students ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे comment box में बताना मत भूलना इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके शेयर करना और बाकी के दोस्तों को बताना लोगों को बताना कि आप गलत pronunciation से बचो और गलत writing से बचो और आज के बाद से आप दो चीजे correct करोगे letters को ले करके एक तो correct लिखोगे और दूसरा correct बोलोगे भी यह मेरा वादा है आपसे बस आप मेरे साथ miracle unit classes चैनल पे बने रहो मैं आपको different types के बहुत सारी वीडियोज दूँगा बहुत सारी वीडियोज दूँगा जो अलग types की होंगी जो बाकी लोगों के दोवारा आपको नहीं देखने को मिला होगा या सुनने को मिला होगा